हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे से घर पे होंगे और होना भी चाहिए। बहुत ही तगड़ी फंडामेंटल वाली कंपनी मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। nifty50 का स्टॉक है, बहुत ही कम लोगों के रिडार पे रहता है और स्टॉक पे मोमेंटम बहुत ही कम होती है, बट मुझे लगता है कि आने वाले टाइम का ये बहुत ही बड़ा क्वालिटी शेयर तो है ही, बहुत बड़ा शेयर प्राइस में इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। इसकी वजह क्या, और आपको आने वाले कुछ ही महीनों या कुछ सालों के अंदर में इस स्टॉक पे आपको गजब की वैल्यू अनलॉकिंग देखने को मिलेगी। और इसके लिए थर्टीन दिसंबर, फोर्टीन दिसंबर आई थिंक, फोर्टीन दिसंबर या थर्टीन दिसंबर को इसकी बोर्ड्स की एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस है, मीटिंग है, और इसमें वैल्यू अनलॉकिंग के बारे में बहुत सारी चीज़ें चर्चा की जाएंगी। और मेरी मानिए इसकी एसेट क्वालिटी और जब इसका वैल्यू अनलॉकिंग होगा ना, इस स्टॉक का प्राइस अब 236 पे नहीं देखेंगे, ऐसा मेरा कहना नहीं है, ऐसा बहुत सारे एनालिस्ट का कहना। और क्वालिटी शेयर है, जी हाँ, काफ़ी डाइवर्सिफाई बिजनेस इस कंपनी का। आपने इसका नाम देखा और आप इसको लपक लोगे, ये मेरी गारंटी है। इसीलिए मैं वीडियो को एकदम आ, आपको सारी चीज़ें बताने के बाद स्टॉक का नाम दिखाऊंगा, बिकॉज स्टॉक का नाम देख के सिर्फ भाग जाते हैं लोग, सारी चीज़ें नहीं समझते हैं और मैक्सिमम क्या होता, लॉस में ही अपना शेयर को बेच देते हैं। आपको पैशनेटली इस स्टॉक को होल्ड करना होगा अगले 2 से 4 सालों तक, तभी आपको इसमें एक पोटेंशियल दिखेगी। आप सोचेंगे 2-4 दिनों के लिए, तो भैया स्टॉक मार्केट में 2-4 दिनों के लिए कौड़ियों के पैसे ही बनते हैं। अगर वेल्थ क्रिएट करना है तो आपको इन्वेस्टमेंट में जाना होगा, या अदरवाइज मैं वीडियो के एंड पे आपको एक बहुत ही बहुत ही अच्छा उपाय बताऊंगा जिससे आप एक इन्वेस्टर भी बन जाएंगे और आप एक शॉर्ट टर्म ट्रेडर भी बनिएगा कि मार्केट में मन लगा हुआ रहेगा। बिकॉज लॉन्ग टर्म में क्या होता है, स्टॉक की प्रॉफिट आपको समझ में नहीं आती है, इसीलिए आप शॉर्ट टर्म पे जाते हैं। तो आपके लिए दो ऑप्शन मैं बताऊंगा। स्टॉक का नाम देखिए, और स्टॉक का नाम है आईटीसी लिमिटेड। आईटीसी एक काफ़ी डाइवर्सिफिकेशन कंपनी है, hotels, tobacco, FMCG, agrochemical and paper, 5 segment तो ऐसे ही क्लियरली नज़र आते हैं जो कि आपको आ, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। अगर आपके पास नहीं है तो आप ज़रूर इस स्टॉक को एक बार वॉच कीजिए, बिकॉज आईटीसी का वैल्यू अनलॉकिंग हो सकता है और हो सकता है नहीं, होने ही वाला। इसकी पूरी खबर मैं आपको दिखाऊंगा, देख लीजिए। इस कंपनी का जो मैंने कहा FMCG, FMCG others, hotels, paper boards और paper पैकेजिंग, एग्री बिजनेस और साथ ही में इसका cigarette मैन्युफैक्चरिंग, ये सबसे ज़्यादा रेवेन्यू निकाल के देता है इस कंपनी को।
और इसी के बारे में चर्चाएँ होंगी। देखिए इसके प्रमोटर्स नहीं है, ये प्रमोटर्स एंटिटीज़ नहीं है, इसीलिए स्टॉक क्या है स्प्लिट होने से और बहुत सारी अनसर्टेन जो चीज़ें हो जाती है वो नहीं होंगी, ये एक श्योर शॉट गारंटी है। और इस स्टॉक को एग्जांपल लेते हुए आने वाले किसी भी स्टॉक पे अगर आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न्स नहीं होगा, जीरो होगा, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। Because nifty50 का एक ऐसा कंपनी दिग्गज क्वालिटी जिसकी मार्केट कैप 3 लाख करोड़ की है, उसके प्रमोटर्स नहीं है, तो अदर कंपनीज के अगर नहीं भी होंगे तो आप बहुत ज़्यादा डरिएगा नहीं। स्टॉक पे एक मोमेंटम स्टार्ट हुई है, देखिए एग्जैक्टली 200 डे के मूविंग एवरेज को सपोर्ट करते हुए, और ये मोमेंटम हो सकता है कंटिन्यू 240 250 के आसपास में तो स्टॉक है ही, मुझे लगता है 260 तक की मोमेंटम इस स्टॉक पे चेस करता दिख सकता है इस खबर के वजह से। तो चलिए इसकी खबर क्या है वो हम लोग सबसे पहले पढ़ते हैं। देखिए ये हमारा MARKET MOVER Telegram channel है जहाँ पे न्यूज़ आर्टिकल पोस्ट किए जाते हैं। दोनों कॉपी हमने सबमिट की है। ये कॉपी है जो बीएसई और एनएसई को सबमिट की गई है आईटीसी के तरफ से। यहाँ पे देख लीजिए, the the company, company will hold its institutional investors and financial analyst day Tuesday को, ट्यूसडे को फोर्टीन दिसंबर को यहाँ पे दस बज के तीस मिनट पे। और details of the events which will be held virtually are enclosed. और इसमें होस्टेड जो की जाएगी वो वेबसाइट पोर्टल दिया हुआ, और यहाँ पे submit stock exchange and hosted by the company's website, यहाँ पे आ, सारी डिटेल्स बताई गई हैं। और इसे अगर हम लोग समझना चाहेंगे कि उस दिन क्या हो सकता और क्या, तो यहाँ पे देखिए Economic Times Now, ET Now का आईटीसी पे आ, यहाँ पे first ever analyst meet on December 14, stocks और a sharp uptick after a news. आपने देखा होगा कल इस स्टॉक पे एक तेजी थी। तो देखिए यहाँ पे what the investor want to know, यहाँ पे देखिए on cigarette long term potentials of the business of the tobacco policy और प्रोडक्ट मिक्स एक्सपेक्टेड गोइंग फॉरवर्ड। तो ये cigarette के बारे में ऐसा सोचना है। एफएमसीजी में लॉन्ग टर्म ट्रेजेक्टरी है एफएमसीजी बिजनेस की, strategy for the unlocking value for a such diversified company. इसकी वैल्यू अनलॉकिंग की अगर बात की जाएगी तो बहुत बड़ा वैल्यू निकल के आएगा। और clarity on a demerger and separate listing of a vertical FMCG technology and agri business, इसको एक अलग से डीमर्जर के तौर पे अगर निकाला जाए तो एक अलग से कोर बिजनेस निकलेगा। और अगर आप इसमें इन्वेस्टेड रहते हैं तो इसका जो फ़ायदा है आपको देखने को मिलेगा, because जब ये कंपनी लिस्टेड होगी तो अलग से होके तो आपको इसके भी शेयर्स दिए जाएँगे, तो ये एक अलग से बेनिफिट। hotel डीमर्जर ये भी बात हो सकती है। Hotel looking at asset light model पे इस चीज़ को इन्होंने मेंशन किया कि ऐसा हो सकता और ऐसा हो सकता नहीं, ऐसा होगा because company चाहेगी कि अपने आप को वैल्यू अनलॉकिंग करे। बहुत दिनों से इस स्टॉक पे हमने मोमेंटम बहुत अच्छा नहीं देखा है। देखिए हमारा टेलीग्राम चैनल है जिस पे आप न्यूज़ आर्टिकल बहुत ज़बरदस्त मिलेंगे, आप ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है। दूसरा एक टेलीग्राम ग्रुप मिलेगा जिस पे आप हमारे साथ चैट कर सकते हैं। और तीसरा आपको मिलेगा हमारा मेंबरशिप, जहाँ पे आप हमारे साथ में जुड़ के एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। देखिए बजाज होल्डिंग्स, बजाज होल्डिंग्स ने लोगों को अच्छे पैसे बना के दिए। बजाज होल्डिंग्स को हमने एक दिसंबर को जब मार्केट में बहुत बड़ी भूचाल लग रही थी, तब इस स्टॉक ने इक्यावन सौ तीस से बहुत ही बड़ी जर्नी अचीव किया है। चौवन सौ बीस या चौवन सौ तीस तक के स्टॉक प्राइस मोमेंटम हुए और बहुत सारे स्क्रीनशॉट यहाँ पे और भी मौजूद होंगे, इसे वॉच कीजिएगा। एल जी इक्विपमेंट 235 पे और स्टॉक ने 320 का हाई बनाया। हमारा जो मैक्सिमम था वो 290 तक का ही था, बट आउट परफॉर्म किया इस स्टॉक ने। और भी बहुत सारे आर्टिकल्स होंगे, अगर आपको पसंद आएगा तो आप हमारे साथ जुड़ेंगे। तो आईटीसी के लिए ये बहुत ही अच्छा खबर होगा और आईटीसी एक बहुत अच्छी कंपनी भी है लॉन्ग टर्म बेसिस पे। तो एक बार खुद की एनालिसिस कीजिएगा, हमारा काम अब तक अपडेट पहुंचाना वो मैं करता हूं और वही मैं करूंगा। ये किसी भी तरह का कोई बाई या सेल रिकमेंडेशन नहीं है इस स्टॉक के रिगार्डिंग, सिर्फ और सिर्फ न्यूज़ बेस और अपनी जो एनालिसिस, अपनी जो समझ है उसके अकॉर्डिंगली हमने आपके सामने इसे प्रेजेंट किया। अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, स्टॉक पे बाई या सेल कीजिएगा तो कंसल्ट कीजिएगा अपने एडवाइजर से या फिर अपनी खुद की एनालिसिस कीजिएगा तभी स्टॉक पे बनिएगा। ये मेरा डिस्क्लेमर है और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तीन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा एज यूजुअल, अगर आपको कोई पसंद आए तो ज़रूर हमारे साथ जुड़े। Thank you.